नमस्कार दोस्तों, recipe vault में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं नीलम और मैं आज आपको एक ऐसी recipe, ऐसी फिलिंग की recipe बताने जा रही हूं जिसको आप सैंडविच में भर सकते हैं, डोसे में भर सकते हैं, बर्गर भी बना सकते हैं। इसका बहुत सारी जगह इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स लिए हैं वो मैंने स्क्रीन पर आ रहे हैं लिखकर। इसके लिए मैंने लिया है सौ ग्राम paneer, आधा चॉप्ड ऑनियन लिया है, आधा छोटा चम्मच रेड चिल्ली पाउडर लिया है, कोरिएंडर पाउडर लिया है, नमक लिया है स्वाद के अनुसार, हरी मिर्च, हरा धनिया लिया है काट कर, और कुकिंग ऑयल ले लेंगे। तो सबसे पहले एक पैन गरम कर लेंगे गैस पर और उसमें थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डाल लेंगे, थोड़ा सा। बहुत सिंपल recipe है और इसको आप जब मर्ज़ी बना कर रख सकते हैं और इस, ये एक दो दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं इसको और बाद में सैंडविच वगैरह बना के खा सकते हैं। आप इसमें पर, इससे पराठे भी बना सकते हैं। आधा चम्मच जीरा भून लेंगे इसके अंदर डालकर। जीरा भुन जाने के बाद हम इसमें चॉप्ड ऑनियन डालेंगे। चॉप्ड ऑनियन को पिंक होने तक फ्राई कर लेंगे, हल्का लाइट गोल्डन कलर आने तक इनको फ्राई करेंगे। मुझे ऐसा लग रहा है मैंने तेल ज़्यादा ले लिया है, तो आप इसमें कम ऑयल यूज़ कर सकते हैं। प्याज लगभग फ्राई हो गई है, अब इसके अंदर हरी मिर्च डाल देते हैं और ये साथ में ही मैंने paneer डाल दिया। paneer को क्रम्बल कर लिया था अच्छी तरह से मैंने। अब इसमें मसाले डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच धनिया, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। अच्छी तरह से इसको चला लेंगे मिक्स करके। दो या तीन मिनट लगेंगे आपको प्रिपरेशन करने के बाद इसको बनाने में। बस अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। इसमें हमने हल्दी यूज़ नहीं किया तो इसको ज़्यादा देर कुक करने की ज़रूरत नहीं है और ज़्यादा देर कुक करने से वैसे भी प्रोटीन ख़राब हो जाती है। अब इसमें हरा धनिया और गरम मसाला मिक्स कर लेंगे और इसको ढक कर रख देंगे कुछ मिनट के लिए, जिससे कि गरम मसाले और हरा धनिया का अरोमा इसके अंदर चला जाए। और लीजिए recipe तैयार है ये। इस फिलिंग को आप स्टोर करके भी रख सकते हैं, पराठे, पूरी, किसी भी चीज़ में आप इसको फिल करके भर सकते हैं। इवन आप इसके समोसे भी बना सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की recipe और आपको ये recipe कैसी लगी ज़रूर मुझे comment box में लिखकर बताइए। आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो। Thank you. मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट ज़रूर कीजिए और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो। Thank you.